Hello friends and welcome back to my channel Bengali family in UAE, जहां मैं बात करती हूं यूएई और ट्रैवल से रिलेटेड छोटी बड़ी खबरों की। तो दोस्तों जी हाँ, थंबनेल में बिल्कुल आपने सही पढ़ा कि अगर आप म्यूज़िक सुनते हैं तो दुबई में आपके ऊपर अब फ़ाइन लग सकता है। कैसे फ़ाइन लग सकता है, क्या है रीज़न, जानने के लिए आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक के देखिए ताकि पूरा अपडेट आप सबको पता चल सके। तो दोस्तों अगर आप म्यूज़िक लवर हैं और आते जाते आपको गाना सुनना बहुत पसंद है तो एक अपडेट आपके लिए है। ये अपडेट है आरटीए के तरफ से ही अनाउंसमेंट हुआ है। कुछ दिन पहले आरटीए को एक कंप्लेन मिली थी। उस कंप्लेन के दौरान एक लेडी ने कंप्लेन किया है कि जब वो मेट्रो से वापस आ रही थी तो दो तीन लोग बहुत लाउड म्यूज़िक अपने मोबाइल पे सुन रहे थे, जो कि उनको डिस्टर्बेंस हो रहा था। तो उसने आरटीए से पूछा कि क्या इसके लिए कोई फ़ाइन नहीं है, क्योंकि दुबई मेट्रो में बहुत ज़्यादा फ़ाइन्स रहते हैं, आपको पता ही है। तो अधिकतर लोग जो लोग यहाँ पे आते हैं तो वो लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट का ही यूज़ करते हैं, जैसे कि हो गया मेट्रो, ट्रैम, बसेस। इनका अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो आपको लाउड म्यूज़िक बिल्कुल भी नहीं सुनना है। अगर आप म्यूज़िक सुनते हैं आने जाने के टाइम पे, बहुत लोग सुनते हैं, लेकिन आपको हेडफोन्स ईयरफोन्स का यूज़ करना है ताकि दूसरा कोई ना सुन पाए। अगर आप ऐसा सुनते हैं, कोई डिस्टर्बेंस फील करता है या फिर आप पकड़े जाते हैं ऐसे में, तो आपके ऊपर 100 से 200 दिरहम तक का फ़ाइन लगेगा। ऐसे ही और भी बहुत सारे फाइन्स बताए गए हैं, जैसे नॉल कार्ड, एक्सपायर्ड नॉल कार्ड लेके किसी और का नॉल कार्ड लेके ट्रैवल कर रहे हैं, आप नॉल कार्ड पंच नहीं कर रहे हैं, बस में उतर जा रहे हैं, तो इसके लिए भी 100 से लेके 500 दिरहम तक का फ़ाइन यहाँ पे आता है। आरटीए की तरफ से ये फ़ाइन होता है पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो लोग यूज़ करते हैं उनके लिए। लेकिन ये अपडेट जो गाना सुनने वाला है वो मुझे नया लगा, मुझे लगा आप सबके साथ शेयर कर देना चाहिए, क्योंकि बहुत लोग म्यूज़िक सुनते हैं। हम लोग भी जब आते जाते हैं तो मुझे भी लगता है कि बहुत लोग ऐसे ही मोबाइल से गाना लगा देते हैं, हेडफोन ईयरफोन्स का यूज़ बिल्कुल नहीं करते हैं, तो ऐसे में उनको फ़ाइन पड़ सकता है। देखिए नहीं पकड़े जाते तो फ़ाइन नहीं आएगा, लेकिन अपने आप को हम लोग को सावधानी से रखना है, क्योंकि यहाँ पे जो लोग जॉब सर्च करने आते हैं, मुझे पता है 100 दिरहम भी उनके लिए बहुत कीमती होता है। 100-200 दिरहम का अगर फ़ाइन आ जाए सिर्फ और सिर्फ गाना सुनने के लिए, तो ये बहुत बड़ी दिक्कत की एक बात हो जाती है कि आपको 100 दिरहम या 200 दिरहम देना पड़ जा रहा है फ़ाइन, क्योंकि आपने मोबाइल में गाना चलाया था, वो किसी और को उसने डिस्टर्ब किया। तो गाइज आई होप ये वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रही होगी। और भी कोई क्वेश्चन हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, या फिर कुछ अर्जेंट क्वेश्चन है तो इंस्टाग्राम में मैसेज करके रख दीजिए, मैं वहाँ पे जैसे ही मैं फ्री होती हूँ वहाँ पे रिप्लाई करने की आप सबको कोशिश करूँगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.